हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल rawel ji media में एक बार फिर से। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे KGF सुपरस्टार Yash की अगली फिल्म में कौन सी एक्ट्रेस दिखाई देंगी। जी हाँ दोस्तों, Yash की अगली फिल्म का ऐलान हो चुका है। तो आप भी जानना चाहते हैं कि इस फिल्म में कौन सी एक्ट्रेस काम करेंगी तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। मैं आपका दोस्त सुमित के रावल। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि कन्नड़ सुपरस्टार Yash अपनी हालिया release blockbuster film KGF chapter 2 से पूरी दुनिया में तहलका मचा चुके हैं। इसके बाद से ही इनकी अगली फिल्म के लिए दर्शक काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। हालांकि दोस्तों सुपरस्टार Yash अपनी अगली फिल्म के नाम का ऐलान अभी तक नहीं किया है। वहीं खबर है कि प्रशांत नील KGF chapter 2 के अगले पार्ट यानी कि KGF chapter 3 को भी जल्दी लेकर आने की तैयारी कर रहे हैं। वहीं दोस्तों इधर चर्चा है कि सुपरस्टार Yash अपनी एक और पैन इंडिया रिलीज फिल्म के लिए निर्देशक नार्थन के साथ हाथ मिला लिया है, लेकिन अभी तक इस फिल्म का भी आधिकारिक ऐलान नहीं हुआ है। हालांकि दोस्तों अब इस फिल्म को लेकर एक दिलचस्प जानकारी सामने आ रही है। खबरों की माने तो सुपरस्टार Yash स्टारर निर्देशक नार्थन के अगली फिल्म में एक्ट्रेस के नाम पर चर्चा चल रही है। दोस्तों रिपोर्ट्स की माने तो इस फिल्म में सुपरस्टार Yash के अपोजिट एक्ट्रेस Pooja Hegde नजर आने वाली हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Pooja Hegde का नाम इस लिस्ट में शामिल एक्ट्रेस में सबसे आगे चल रहा है। वहीं दोस्तों आपको बता दूं कि एक्ट्रेस Pooja Hegde बॉलीवुड और साउथ की सबसे जानी मानी एक्ट्रेस हैं। हालांकि दोस्तों अभी तक Pooja Hegde किसी भी पैन इंडिया रिलीज फिल्म में काम नहीं की हैं। अगर दोस्तों एक्ट्रेस Pooja Hegde इस फिल्म के लिए हाँ कहती है तो उनकी यह पहली पैन इंडिया रिलीज फिल्म होगी। हालांकि अभी तक यह एक सिर्फ खबर है, इसके आधिकारिक ऐलान का हमें बेसब्री से इंतजार है। वहीं दोस्तों बात करें Pooja Hegde के वर्क फ्रंट की तो वह जल्द ही विजय देवराकोंडा स्टारर फिल्म जनगण मन में और रणवीर सिंह की फिल्म सर्कस और सलमान खान की फिल्म कभी ईद कभी दिवाली में नजर आने वाली हैं। वहीं दोस्तों आप सभी को लास्ट में बता दूं कि अगर Pooja Hegde इस फिल्म के लिए हाँ कहती है तो सुपरस्टार Yash के साथ वह पहली बार ऑन स्क्रीन शेयर करती हुई दिखाई देंगी। और आप भी सुपरस्टार Yash पूजा के डाई हार्ट फैन हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इस फिल्म की आने वाली सभी लेटेस्ट अपडेट आपको मिल सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।